हेलो फ्रेंज, वेल्कम बेक टो माई चैनल, तो आज के इस वीडियो में भी हम कुछ बनाने वाले हैं, मैं आपको दिखाती हूँ कि हम क्या बनाने वाले हैं, ये, हम बनाने वाले हैं, फर्ण फ्राइ, तो अगर आपको भी फर्ण फ्राइ पसन है, तो मेरे इस वीडियो को को अन्तक जरूर देखें तो सबसे पहले फरंड को हमें ऐसे चोटे-चोटे टुक्रों में तोड लेने हैं तो फ्रेंज आप देख सकते हैं यह हमने चोटे-चोटे टुक्रों में तोड लिया है तो अभी हम इसे अच्छे से वाश कर लेंगे तो फ्रेंज मैंने सुना है कि कुछ लोग फरंड को बिना वाश करके भी फ्राई करके काते हैं बद जहां तक मुझे लगता है कि हमें कोई भी काने वाली चीज अच्छे से वाश करके काने चाहिए चाहे वो fruit हो या vegetables हो हमें अपनी hygiene maintain रखनी चाहिए आप देख सकते हैं ये हमारा फ़र्ण अच्छे से wash हो गया है तो अभी ये fry करने के लिए ready है तो fry में डालने के लिए हमने यहां लिया है onion औ चिली तो fry करने के लिए सबसे पहले हम oil डाल लेते हैं फिर oil गरब होने के बाद हम डालेंगे चिली फिर हम डालेंगे onion और तोरी देर हम इसे अच्छे से पका लेंगे फिर हम डालेंगे अपना फ़र्ण जो हमने अच्छे से wash करके रख लिया था तो फ्रेंस आप देख सकते हैं यह हमारा फ़र्ण अभी बहुती ज़्यादा लग रहा है कराही में तोरी adjust करने में मुस्किल हो रहा है लेकिन end में आप देखिएगा फ्रेंस यह बहुती कम हो जाएगा पकने के बाद तो फ्रेंस आप देख सकते हैं यह हमारा फ़र्ण अभी बहुती कम हो गया है पकने के बाद अभी हमारा फ़र्ण अच्छे से नहीं पका है तो हम और अच्छे से पकाएंगे इसे तो फाइनली यह हमारा फ़र्ण पक चुका है आप देख सकते हैं फ्रेंस ओ-ओ सोरी फ्रेंस मैं सॉल्ट डालना बूल गया था नमक तो मैं अभी डाल रही हूं सोरी तो यह हमारा रैड़ी हो चुका है फ़र्ण अबमे से निकालके तेस्ट करूँगी अभी फ्रेंस आप देख सकते हैं यह बहुती स्वादिस लग रहा है तो अभी मैं इसे रैस के साथ तेस्स करूँगी यह मैंने दाल लिया है दाल भी मैंने fried करके बनाया है तो यह है हमारा farm तो अभी मैंसे test करके बताती हूँ आपको तो बहुत अच्छा बना है फ्रेंज तसी तो लग रहा है कुछ से तारिप कर रहा हूँ मैं तो मैं आज का वीदियो यही end करती हूँ अगर आपको मेरा वीडियो देखना अच्छा लगता है तो लाइक और शेयर जरू कर देना थेंक यू फो वाचिंग